नमस्कार दोस्तों अभी अभी दू मिनट पहले की सबसे बड़ी और बेहद दर्दनाख खबर सामने आ रही है सरद्धालों से भरी टेक्टर ट्रोली खाई में गिरी चारो और मौत ही मौत लासो ही लासो का लगा धेर एंबुलेंस गाडियां ततकाल रवाना कर दी गई है जी हां सातियों बता दे इस वक्त के सबसे बड़ी खबर आ रही है राजस्थान के जुझनू में बड़ा हाथसा हो गया है जिसमें सरद्धालों से भरी टेक्टर ट्रोली खाई में गिरने से आठ लोगों की दर्दनाग मौत हो गई है वही कई लोग घायल भी हुए है जनें इलाज के लिए अस्पताल में भरती करवाया गया है जानकारी के मताबिक एक मंदिर से लोट रहे भक्तों से भरी एक टेक्टर ट्रोली अचानक गहरी खाई में जागिरी जिले के उदैपुरवाटी छेतर में हुए हाथसे में आठ लोगों की मोत हुई है जबकि करीब दो दर्जन लोग घायल हो गए है बताये जा रहा है कि ये सबी लोग मनसा माता मंदिर में दर्सन करके लोट रहे थी इस दोरान हाथसे के तुरंत बाद जिला आधिकारी डांक्टर खुसाल यादाओ और एस भी मिर्दुल कच्छावा मोके पर पहुँचे और घायलों को अस्पतालों में भरती करवाया गया है जानकारी के मुताबिक हाथसे में घायलों में से कुछ को जुन्जनू रेफर कर दिया गया है जो कि दोस्तों बेहाध ही गंभीर रूप से घायल थे और मौत और जिंदगी से अब अस्पताल में जूज रहे हैं मेरी आप सभी से हाथ जोड़ कर यही विंती रहती है हर वीडियो में कि जब भी आप गाड़ी ड्राइव करो अगर आप ड्राइवर हो तो गाड़ी बड़ी शेफटी से आपको ड्राइव करने चाहिए क्योंकि दोस्तों लगातार दर्दनाक हाथ से हो रही है कभी दोस्तों टेक ट्रोली खाई में गिर रही है आज दोस्तो एक वेश्णो देवी के जा रही एक बस दोस्तो खाई में गिर गई और वहाँ पर भी दोस्तो लगबग 10 लोगों की दर्दनाग मौत हो गई है और दोस्तो इससे पहले करनाटक के मैसूर में भी भीशन सडक हादसा हो गया था उसमें भी लगबग 10-11 लोगों की दर्दनाग मौत हो गई थी तो दोस्तो इस प्रकार के दर्दनाग हादसे ना हो इसलिए आप सावधानी से अलर्ट तरीके से गाड़ी ड्राइव करें ताकि दोस्तो हादसे ना हो भगवान मिर्तक यात्रियों की आत्मा को सांती दे सरद्धालों की आत्मा को सांती दे इसलिए कॉमेंट बॉक्स में सान्तियों आविश्य लिखें पहली बार चैनल पर विजिट कर रहा हो तो चैनल को करने सब्सक्राइब बेला इकन को प्रेस करें वीडियो को जादा से जादा से शेयर करें ताकि दूस्तो हर आदमी सतर्क हो अलर्ट हो ताकि इस प्रकार के हाथ से ना हो सके धन्यवाद दूस्तो जै हिंद जै भारत वंदी मातरम